हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कंप्यूटर सामान्य ज्ञान के बारे में। तो इसमें अभी तक हम लोग 5 चैप्टर आपके ख़त्म कर चुके हैं, ये आपका छठवां चैप्टर है। छठवें चैप्टर में बात करेंगे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के बारे में। याद रखिए, हम लोग जितने भी कंप्यूटर सामान्य ज्ञान से संबंधित चैप्टर आपके ख़त्म करेंगे 13-14 के करीब, और जो आपके 20 से 25 हम लोग मॉक टेस्ट लगाएंगे। ये सभी कंप्लीट करने के बाद आपको कहीं और भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कंप्यूटर सामान्य ज्ञान के लिए। इतना कंप्लीट है आपके लिए। कोई भी परीक्षा हो, फिर चाहे आपकी लिखित में आए क्वेश्चंस आए या ऑब्जेक्टिव रूप में, सभी सॉल्व हो जाएंगे। तो याद रखिए, कंप्यूटर सामान्य ज्ञान से संबंधित आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है कंप्लीट कंप्यूटर क्लासेस के नाम से, उसी में ये सभी आपका मटेरियल डला रहेगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के बारे में। एक कंप्यूटर सिस्टम अनेक इकाइयों का एक समूह होता है जो एक या अनेक लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु बनाया जाता है। उदाहरण के लिए प्रयोगशाला भी एक सिस्टम है जिसका लक्ष्य विविध प्रकार के शोध करना तथा जिसकी अनेक इकाइयाँ वैज्ञानिक शोधार्थी और वैज्ञानिक उपकरण इत्यादि हैं। इसी प्रकार कंप्यूटर भी एक सिस्टम है जिसका लक्ष्य विविध प्रकार के कार्य करना है तथा जिसकी इकाइयाँ हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर हैं। सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए निर्देशों अर्थात प्रोग्रामों की वह श्रृंखला है जो कंप्यूटर सिस्टम के कार्यों को नियंत्रित करता है तथा कंप्यूटर के विभिन्न हार्डवेयरों के बीच समन्वय स्थापित करता है ताकि किसी विशेष कार्य को पूरा किया जा सके। इसका प्राथमिक उद्देश्य डेटा को सूचना में परिवर्तित करना है। सॉफ्टवेयर के निर्देशों के अनुसार ही हार्डवेयर कार्य करता है। इसे प्रोग्रामों का समूह भी कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम लोग कहें तो कंप्यूटर में सैकड़ों की संख्या में प्रोग्राम होते हैं जो अलग अलग कार्यों के लिए लिखे जा या बनाए जाते हैं। इन सभी प्रोग्रामों के समूह को सम्मिलित रूप से सॉफ्टवेयर कहा जाता है। ठीक है, तो अगर लिखित में पूछ ले कोई आंसर तो आप लोग सॉफ्टवेयर की परिभाषा लिख सकते हैं। अब बात करते हैं सॉफ्टवेयर के सिस्टम, सॉफ्टवेयर के प्रकार। सॉफ्टवेयर को उनके कार्यों तथा संरचना के आधार पर दो प्रमुख भागों में विभाजित किया जा सकता है। एक आपका system software, दूसरा application software. सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों का वह समूह है जो कंप्यूटर की कार्यप्रणाली को नियंत्रित करता है।
system software क्या है? system software computer के आंतरिक कार्यों को नियंत्रित करता है system software. इसमें आपका सिस्टम मैनेजमेंट, ऑपरेटिंग सिस्टम और device drivers, system utilities, disk compression, disk formatter, backup utilities, disk cleaners, antivirus, ये आपके सिस्टम यूटिलिटीज software हैं। फिर आपका application software किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए लिखे या बनाए जाते हैं। सामान्य उद्देश्य software, word processor, presentation, spreadsheet, image editor. विशेष उद्देश्य software, इसमें आपका reservation system, attendance system, building system, report card generator. ठीक है, ये आपके software के समूह हो गए मित्र। बात करते हैं system software. system software जो प्रोग्राम कंप्यूटर को चलाने, उसको नियंत्रित करने, उसके विभिन्न भागों की देखभाल करने तथा उसकी सभी क्षमताओं का अच्छे से उपयोग करने के लिए लिखे जाते हैं, उनको सम्मिलित रूप से system software कहा जाता है। सामान्यतः system software कंप्यूटर के निर्माता द्वारा ही उपलब्ध कराया जाता है। वैसे यह बाजार में से भी खरीदा जा सकता है। कंप्यूटर से हमारा संपर्क या संवाद system software के माध्यम से ही होता है। दूसरे शब्दों में हम लोग कहें तो कंप्यूटर हमेशा system software के नियंत्रण में ही रहता है, जिसकी वजह से हम सीधे कंप्यूटर से अपना संपर्क नहीं बना सकते। वास्तव में system software के बिना कंप्यूटर से सीधा संपर्क नामुमकिन है। इसलिए system software उपयोगकर्ता की सुविधा के लिए ही बनाया जाता है। system software से हमें बहुत सुविधा हो जाती है, क्योंकि वह कंप्यूटर को अपने नियंत्रण में लेकर हमारे द्वारा बताए गए कार्यों को कराने तथा प्रोग्राम को सही सही पालन कराने के दायित्व अपने ऊपर ले लेता है। system software में वे प्रोग्राम शामिल होते हैं जो कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करते हैं और उसके विभिन्न भागों के बीच उचित तालमेल बनाकर कार्य कराते हैं। कार्यों के आधार पर system software को दो भागों में बांटा जाता है, एक सिस्टम मैनेजमेंट प्रोग्राम, दूसरा डेवलपिंग software. तो हम लोग बात करते हैं पहले सिस्टम मैनेजमेंट प्रोग्राम के बारे में। ये वे प्रोग्राम होते हैं जो सिस्टम का प्रबंधन करने के काम आते हैं। इन प्रोग्राम्स का प्रमुख कार्य इनपुट आउटपुट तथा मेमोरी युक्तियों और प्रोसेसर के विभिन्न कार्यों का प्रबंधन करना है। ऑपरेटिंग सिस्टम, डिवाइस ड्राइवर्स तथा system utilities system management program के प्रमुख उदाहरण हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें वे प्रोग्राम शामिल होते हैं जो कंप्यूटर के विभिन्न अवयवों के कार्यों को नियंत्रित करते हैं, उनमें समन्वय स्थापित करते हैं, उन्हें प्रबंधित करते हैं। इसका प्रमुख कार्य उपयोगकर्ता तथा हार्डवेयर के मध्य एक समन्वय स्थापित करना है। ऑपरेटिंग सिस्टम कुछ विशेष प्रोग्राम का ऐसा व्यवस्थित समूह है जो किसी कंप्यूटर के संपूर्ण क्रियाकलापों को नियंत्रित रखता है। यह कंप्यूटर के साधनों के उपयोग पर नज़र रखने, उन्हें व्यवस्थित करने में हमारी सहायता करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम आवश्यक होते पर अन्य प्रोग्राम को चालू करता है। विशेष सेवाएं देने वाले प्रोग्रामों का मशीनी भाषा में अनुवाद करता है और उपयोगकर्ताओं की इच्छा के अनुसार आउटपुट निकालने के लिए डेटा का प्रबंधन करता है। वास्तव में यह प्रोग्रामों को कार्य करने के लिए एक आधार उपलब्ध कराता है। उदाहरण के लिए MS-DOS, Windows XP 2000 या फिर 98, यूनिक्स, लाइनक्स इत्यादि ऑपरेटिंग सिस्टम के कुछ आपके उदाहरण हैं। ठीक है, बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्यों की, तो इसके कार्यों में शामिल है कंप्यूटर तथा उसके उपयोगकर्ता के बीच संवाद स्थापित करना, कंप्यूटर के सभी उपकरणों को नियंत्रण में रखना और उनसे काम लेना, उपयोगकर्ता द्वारा दिए गए प्रोग्रामों का पालन कराना, सभी प्रोग्रामों के लिए आवश्यक साधन, मेमोरी, CPU, printer आदि उपलब्ध कराना, ऊपर बताए गए कार्यों में सहायक दूसरे छोटे छोटे कार्य करना और उनकी व्यवस्था करना। फिर आपका डिवाइस ड्राइवर, ये एक विशेष प्रकार का software होता है जो किसी युक्ति के प्रचालन को समझाता है। ये software किसी युक्ति तथा उपयोगकर्ता के मध्य इंटरफेस का कार्य करते हैं। किसी भी युक्ति को सुचारू रूप से चलाने के लिए चाहे तो वो प्रिंटर, माउस, मॉनिटर या कीबोर्ड ही हो, उसके साथ एक ड्राइवर प्रोग्राम जुड़ा होता है। यह ऑपरेटिंग सिस्टम के निर्देशों को कंप्यूटर के विभिन्न भागों के लिए उनकी भाषा में परिवर्तित करता है। डिवाइस ड्राइवर्स निर्देशों का ऐसा समूह होता है जो हमारे कंप्यूटर का परिचय उसके जुड़ने वाले हार्डवेयर से कराते हैं। क्या है आपका डिवाइस ड्राइवर। फिर है आपका सिस्टम यूटिलिटीज। ये प्रोग्राम कंप्यूटर के रख रखाव से संबंधित कार्य करते हैं। ये प्रोग्राम कंप्यूटर के कार्यों को सरल बनाने, उसे अशुद्धियों से दूर रखने तथा सिस्टम के विभिन्न सुरक्षा कार्यों के लिए बनाए जाते हैं। यूटिलिटी प्रोग्राम कई ऐसे कार्य करते हैं जो कंप्यूटर का उपयोग करते समय हमें कराने पड़ते हैं। उदाहरण के लिए कोई यूटिलिटी प्रोग्राम हमारी फाइलों का बैकअप किसी बाहरी भंडारण साधन पर लेने का कार्य कर सकता है। ये system software के अनिवार्य भाग नहीं होते, परंतु सामान्यतः उसके साथ ही आते हैं और कंप्यूटर के निर्माता द्वारा ही उपलब्ध कराए जाते हैं। कुछ यूटिलिटी software निम्न हैं आपके। डिस्क कंप्रेशन, ये हार्ड डिस्क पर उपस्थित सूचना पर दबाव डालकर उसे संकुचित कर देता है ताकि हार्ड डिस्क पर अधिक से अधिक सूचना स्टोर की जा सके। यह यूटिलिटी स्वयं अपना कार्य करती है और ज़रूरी नहीं है कि उपयोगकर्ता को इसकी उपस्थिति की जानकारी हो। फिर है आपका डिस्क फ्रेगमेंटर, यह कंप्यूटर की हार्ड डिस्क पर विभिन्न जगहों पर बिखरी हुई फाइलों को खोजकर उन्हें एक स्थान पर लाता है। इसका प्रयोग फाइलों तथा हार्ड डिस्क की खाली जगह को व्यवस्थित करने में होता है। फिर है आपका बैकअप यूटिलिटीज, यह कंप्यूटर की डिस्क पर उपस्थित सारी सूचनाओं की एक कॉपी रखता है तथा ज़रूरत पड़ने पर कुछ ज़रूरी फाइलें या पूर्ण हार्ड डिस्क की सामग्री वापस स्टोर कर देता है। फिर है आपका डिस्क क्लीनर्स, ये उन फाइलों को ढूंढकर डिलीट करता है जिनका बहुत समय से उपयोग नहीं हुआ है। ये इस प्रकार के कंप्यूटर की गति को भी तेज करता है। फिर है आपका एंटीवायरस स्कैनर्स एंड रिमूवर्स, ये ऐसे यूटिलिटी प्रोग्राम हैं जिनका प्रयोग कंप्यूटर के वायरस ढूंढने, उन्हें डिलीट करने में उपयोग होता है। फिर है आपका application software. Application software उन प्रोग्रामों को कहा जाता है जो हमारे वास्तविक कार्य कराने के लिए लिखे जाते हैं, जैसे कार्यालय के कर्मचारियों के वेतन की गणना करना, सभी लेन देन तथा खातों का हिसाब किताब रखना, विभिन्न प्रकार की रिपोर्ट छापना, स्टॉक की स्थिति का विवरण देना, पत्र दस्तावेज तैयार करना। कंप्यूटर वास्तव में इन्हीं कार्यों के लिए खरीदे या फिर बनाए जाते हैं। ये कार्य हर कंपनी या उपयोगकर्ता के लिए अलग अलग प्रकार के होते हैं, इसलिए हमारी आवश्यकता के अनुसार इनके लिए प्रोग्राम हमारे द्वारा नियुक्त प्रोग्रामर द्वारा लिखे जाते हैं। हालांकि आजकल ऐसे प्रोग्राम सामान्य तौर पर सबके लिए एक जैसे लिखे हुए भी आते हैं, जैसे रेडीमेड software या फिर पैकेज कहा जाता है। MS Word, MS Excel, Tally, Corel Draw, PageMaker, Photoshop आदि ये आपके एप्लीकेशन के उदाहरण हैं। सामान्यतः application software भी आपके दो प्रकार के होते हैं। पहला है आपका सामान्य उद्देश्य, जो सामान्य कार्यों के लिए होता है, सामान्य उद्देश्य software.
जनरल पर्पज software प्रोग्रामों का वह समूह जिन्हें उपयोगकर्ता अपनी आवश्यकता अनुसार अपने सामान्य उद्देश्यों की पूर्ति के लिए उपयोग में लाते हैं, सामान्य उद्देश्य के software कहलाते हैं। उदाहरण के लिए ग्राफिक्स software, जिसके प्रयोग का उपयोग निर्मित डेटा का चित्रपूर्ण ग्राफिक्स प्रस्तुतिकरण करता है। ये software विशेष कार्यों से संबंधित होते हैं, परंतु इनका उद्देश्य केवल सामान्य कार्य करने के लिए होता है, जिसके कारण ये software लगभग हर क्षेत्र, हर संस्था तथा कार्यालय में दैनिक रूप से उपयोग में लाए जाते हैं। उदाहरण के तौर पर आप लोग स्प्रेडशीट, डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली, ग्राफिक software, शब्द संसाधन, Corel Draw, Paint, MS PowerPoint आदि। Word processing software. Word processing एक विशेष प्रकार का software है जिसकी सहायता से टेक्स्ट या दस्तावेज को संचालित किया जाता है। यह software डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। यह software प्रिंट होने वाले मटेरियल की कंपोजिशन, एडिटिंग, फॉर्मेटिंग और पेंटिंग आदि के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस software में बनाए गए डॉक्यूमेंट्स को बनाकर उन्हें भविष्य में उपयोग करने के लिए सुरक्षित सेव कर दिया जाता है तथा भविष्य में इन डॉक्यूमेंट में बदलाव किया जा सकता है। वर्ड प्रोसेसिंग software आज के समय में सर्वाधिक प्रयोग होने वाले software हैं। उदाहरण के लिए आप लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ले सकते हैं, वर्ड परफेक्ट, एप्पल वर्क्स केवल एप्पल के लिए है और जो वर्ड परफेक्ट है ये केवल विंडो के लिए है, ओपन ऑफिस वर्ड आदि। फिर है आपका इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट। इस software के द्वारा उपयोगकर्ता अपने डेटा को रो कॉलम के रूप में व्यवस्थित कर सकता है। ये रो और कॉलम समूह सामूहिक रूप से स्प्रेडशीट कहलाते हैं। इन सॉफ्टवेयरों में अधिकतर स्प्रेडशीट बनाने, उन्हें सेव, एडिट, फॉर्मेट करने के फीचर होते हैं। उदाहरण के लिए Microsoft Excel, Corel Quadro Pro, Lotus 1-2-3 आदि। ठीक है। फिर है हमारा database management system. Organised data का ऐसा संग्रह है जिसमें ज़रूरत पड़ने पर डेटा को एक्सेस, रिट्रीव तथा फॉर्मेट किया जा सके, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहलाता है। इस software का कार्य डेटाबेस को क्रिएट, एक्सेस और मैनेज करना होता था। इस software का प्रयोग करके डेटाबेस में डेटा को जोड़ा जा सकता है, सुधारा जा सकता है और डिलीट किया जा सकता है। साथ ही साथ डेटा को व्यवस्थित तथा रिट्रीव भी किया जा सकता है। उदाहरण के लिए Microsoft Excel, Access, Corel Paradox, Lotus Approach. फिर है आपका डी डेस्कटॉप पब्लिशिंग software. इन सॉफ्टवेयर्स का प्रयोग ग्राफिक डिजाइनरों द्वारा किया जाता है। इन सॉफ्टवेयरों का प्रयोग डेटाबेस, डेस्कटॉप पेंटिंग और ऑन स्क्रीन इलेक्ट्रॉनिक पब्लिशिंग के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए Quark Express, Adobe PageMaker, 3B2, Corel Draw आदि। ठीक है, फिर आपका यहीं देख लेते हैं प्रेजेंटेशन software. प्रेजेंटेशन का अर्थ होता है अपने विचार, संदेश तथा अन्य सूचना को एक ऐसे सरल रूप में किसी ग्रुप के सामने प्रस्तुत करना जिससे उस ग्रुप को वह सूचना आसानी से समझ आ सके। प्रेजेंटेशन software इसी उद्देश्य के लिए प्रयोग किया जाता है, जो सूचना को स्लाइड के रूप में प्रदर्शित करता है। इसके तीन मुख्य कार्य होते हैं। कौन कौन से? यह एक टेक्स्ट एडिटर प्रदान करता है जो टेक्स्ट को इंसर्ट तथा फॉर्मेट करने की अनुमति देता है। ग्राफिक चित्रों को इंसर्ट तथा अपने हिसाब से बदलने की सुविधा प्रदान करता है। सामग्री को प्रदर्शित करने के लिए एक स्लाइड शो प्रणाली प्रदान करता है। इस software का प्रयोग करके उपयोगकर्ता अपनी प्रेजेंटेशन को अधिक आकर्षक बना सकता है। उदाहरण के लिए माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, कोरेल प्रेजेंटेशन इत्यादि। ठीक है, फिर बात करते हैं हम लोग क्या है ग्राफिक्स software. ग्राफिक्स software, ये software कंप्यूटर पर बड़ी इमेज में बदलाव करने और उन्हें सुंदर बनाने की अनुमति देते हैं। इन सॉफ्टवेयर्स के द्वारा इमेजेस को retouch, colour adjust, enhance, shadow व ग्लो जैसे विशेष इफेक्ट्स दिए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए एडोब फोटोशॉप, पिजाप आदि। फिर है आपका multimedia software, text, audio, video, images, animation आदि के संयोजन को मल्टीमीडिया कहते हैं। वे software जो सारी सुविधाएं प्रदान करते हैं मल्टीमीडिया software कहलाते हैं। अब बात करते हैं हम लोग विशिष्ट उद्देश्य software. ये software किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति हेतु बनाए जाते हैं। इस प्रकार से के software का अधिकांशतः केवल एक उद्देश्य होता है। सामान्य रूप से उपयोग किए जाने वाले कुछ विशिष्ट उद्देश्य software आपके निम्न हैं। कौन कौन से? Inventory management system and purchasing system.
जो आपका inventory management system and purchasing system है, इस प्रकार के software अधिकतर जनरल स्टोर्स या ऐसे संस्थानों में उपयोग किए जाते हैं जिनमें भौतिक संसाधनों की आवश्यकता होती है। किसी स्टॉक में उपस्थित वस्तुओं की सूची को इन्वेंटरी कहते हैं। फिर है आपका पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम। आधुनिक समय में लगभग प्रत्येक संस्थान के द्वारा अपने कर्मचारियों के वेतन तथा अन्य भत्तों का हिसाब रखने के लिए इस software का प्रयोग किया जाता है। यह software कर्मचारियों के वेतन, भत्ते इत्यादि का हिसाब किताब रखते हैं। फिर आपका होटल मैनेजमेंट सिस्टम। होटलों के विभिन्न कार्यों को व्यवस्थित करना ही होटल मैनेजमेंट कहलाता है। इसके अंतर्गत marketing, house keeping, building, billing, administration जैसे कार्य आते हैं। फिर बात करते हैं रिजर्वेशन सिस्टम। रिजर्वेशन सिस्टम या सेंट्रल रिजर्वेशन सिस्टम एक ऐसा कंप्यूटराइज्ड सिस्टम है जिसके प्रयोग से उपयोगकर्ता ट्रेन या वायु यातायात के बारे में विभिन्न जानकारी प्राप्त कर सकता है। इसके अतिरिक्त इस software के द्वारा ट्रेन या हवाई जहाज आदि में उपलब्ध सीटों, बर्थों या टिकटों के बारे में विभिन्न जानकारियाँ प्राप्त की जा सकती हैं। रिपोर्ट कार्ड जनरेटर, इस प्रकार के सॉफ्टवेयर्स का प्रयोग विभिन्न स्कूलों या कॉलेजों के एग्जामिनेशन विभाग द्वारा विद्यार्थियों के परीक्षा फल तैयार करने में किया जाता है। ये software विभिन्न गणितीय गणनाएं करता है और जांच करता है कि विद्यार्थी अपनी कक्षा की परीक्षा में पास हुआ है या फेल। अकाउंटिंग software, ये software एक ऐसा application software है जो विभिन्न खातों के लेन देन का लेखा जोखा रखता है। यह software लेखांकन की जानकारियाँ रखता है। लेखांकन software कई प्रकार के होते हैं: देय खाता software, Bank समाधान खा software, बजट प्रबंधन software. फिर है आपका बिलिंग सिस्टम। ये एक प्रकार का software है जो बिलों की प्रक्रिया को पूरा करता है। ये उन वस्तुओं तथा सेवाओं के मूल्य की जांच करता है जो किसी ग्राहक को प्रदान किए जाते हैं। ठीक है, फिर बात कर लेते हैं हम लोग सिस्टम एवं application software में अंतर क्या होता है। system software और ये है आपके application software. कंप्यूटर सिस्टम के लिए system software होना अति आवश्यक है। कंप्यूटर सिस्टम के लिए application software का होना आवश्यक नहीं है। system software को विकसित करना अधिक जटिल होता है, application software को विकसित करना जटिल नहीं होता है।
यह हार्डवेयर को संचालित कर एप्लीकेशन को रन करता है। कौन? System software. और application software यह प्रयोगकर्ता द्वारा दिए गए कार्य को ही करता है। system software महंगे होते हैं, application software सस्ते होते हैं। system software के कस्टमाइज नहीं किया जा सकता है, application software को कस्टमाइज किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं प्रोग्रामिंग भाषाएं। कंप्यूटर एक मशीन है तथा हमारी सामान्य बोलचाल की भाषाओं में लिखे प्रोग्रामों को नहीं समझ सकता, इसलिए कंप्यूटर के लिए विशेष प्रकार की भाषाओं में प्रोग्राम लिखे जाते हैं। इन भाषाओं को प्रोग्रामिंग भाषाएं कहते हैं। इन भाषाओं की अपनी एक अलग व्याकरण होती है और प्रोग्राम लिखते समय उनके व्याकरण का पालन करना आवश्यक है। आजकल ऐसी सैकड़ों भाषाएं प्रचलित में हैं। ये भाषाएं कंप्यूटर और प्रोग्रामर के बीच संपर्क या संवाद बनाती हैं। कंप्यूटर उनके माध्यम से दिए गए निर्देशों को समझकर उनके अनुसार कार्य करता है। ये निर्देश इस प्रकार दिए जाते हैं कि उनका क्रमशः पालन करने से कोई कार्य पूरा हो जाए। प्रोग्रामिंग भाषाओं को तीन प्रमुख भागों में विभाजित किया गया है: निम्न स्तरीय भाषा, मध्य स्तरीय भाषाएं और उच्च स्तरीय भाषाएं। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं निम्न स्तरीय भाषाओं के बारे में, लो लेवल लैंग्वेज। निम्न स्तरीय भाषाएं कंप्यूटर की आंतरिक कार्यप्रणाली के अनुसार बनाई जाती हैं तथा ऐसी भाषाओं में लिखे गए प्रोग्रामों के पालन करने की गति अधिक होती है, क्योंकि कंप्यूटर उसके निर्देशों का सीधे ही पालन कर सकता है। इनके दो प्रमुख उदाहरण हैं, मशीनी भाषाएं और असेंबली भाषाएं। मशीनी भाषाएं, ये भाषा केवल बाइनरी अंकों 0 या 1 से बनी होती हैं। प्रत्येक कंप्यूटर के लिए उसकी अलग मशीनी भाषा होती है। मशीनी भाषा का प्रयोग प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में किया जाता था तथा इनमें त्रुटियों का पता लगाना और उन्हें ठीक करना लगभग असंभव होता था। फिर आपकी असेंबली भाषा, ये भाषाएं पूरी तरह मशीनी भाषाओं पर आधारित होती हैं, परंतु इनमें 0 और 1 की श्रृंखलाओं के स्थान पर अंग्रेजी के अक्षरों के और कुछ गिने चुने शब्दों को कोड के रूप में प्रयोग किया जाता है। इन भाषाओं में लिखे गए प्रोग्रामों में त्रुटि का पता लगाना तथा उन्हें ठीक करना सरल होता है। फिर आपकी मध्य स्तरीय भाषाएं, भाषा निम्न स्तरीय तथा उच्च स्तरीय भाषाओं के मध्य पुल का कार्य करती हैं। सी भाषा को मध्य स्तरीय भाषा कहा जाता है, क्योंकि इसमें उच्च स्तरीय तथा निम्न स्तरीय दोनों भाषाओं के गुण होते हैं। यही बात कर लेते हैं हम लोग लिंकर। जब वास्तविक भाषा में लिखे प्रोग्राम को मशीनी भाषा में अनुवादित किया जाता है तो इस प्रकार प्राप्त होने वाले आउटपुट को ऑब्जेक्ट प्रोग्राम या ऑब्जेक्ट फाइल कहा जाता है, जिसके बाद लिंकर नामक प्रोग्राम सभी ऑब्जेक्ट फाइल को मिलाकर एक वास्तविक एग्जीक्यूटेबल फाइल बना देता है। फिर है आपका लोडर। क्या है लोडर? लोडर एक प्रकार का system software है जो किसी एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम को मेन मेमोरी में लोड करने का कार्य करता है। यह एक निर्देशों की श्रृंखला होती है जो प्रोग्राम को हार्ड डिस्क या फ्लॉपी से मेमोरी में भेजती है। ये ऑपरेटिंग सिस्टम का वह हिस्सा है जो डिस्क पर पड़ी एग्जीक्यूटेबल फाइल को मेन मेमोरी पर लोड करता है और इसका क्रियान्वयन शुरू करता है। ठीक है, ये आपका लोडर। फिर बात करते हैं हम लोग उच्च स्तरीय भाषाएं। ये भाषाएं कंप्यूटर की आंतरिक कार्यप्रणाली पर आधारित नहीं होती। इन भाषाओं में अंग्रेजी के कुछ चुने हुए शब्दों, साधारण गणित में प्रयोग किए जाने वाले चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। इनकी त्रुटियों का पता लगाना और उन्हें ठीक करना सरल होता है, किंतु इन भाषाओं में लिखे प्रोग्राम्स को मशीनी भाषा में कंपाइलर या इंटरप्रेटर के द्वारा अनुवादित कराया जाना आवश्यक होता है। फिर आपकी कुछ उच्च स्तरीय भाषाएं उनके अनुप्रयोग यानी कि प्रयोग। ये आपकी भाषा हुई, जब इनका आविष्कार हुआ तब, और डेवलपर, अनुप्रयोग के क्षेत्र और प्रकृति। तो बात करते हैं फोरट्रान फार्मूला ट्रांसलेशन 1957 में आई। प्रोग्रामर्स के एक समूह ने बेल प्रयोगशाला में विकसित किया था इसे। इसका प्रयोग है गणित क्षेत्र के लिए, विशेषकर कैलकुलेशन के लिए। प्रकृति इसकी कंपाइल्ड। फिर है आपकी एल्गोरिथमिक लैंग्वेज, ये आई आपकी 1958 में। डेवलपर था इसका यूरोपियन तथा अमेरिकी कंप्यूटर वैज्ञानिकों ने सामूहिक रूप से विकसित किया था इसे। इसका प्रयोग वैज्ञानिक अनुप्रयोग के लिए किया जाता है। इसकी प्रकृति है कंपाइल्ड। फिर है आपकी LISP list processing, ये आपकी 1959 में आई, सॉरी 1958 में। इसके डेवलपर थे जॉन मकार्थी ने MIT institute में विकसित किया था। इसका प्रयोग है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में। इसकी प्रकृति की बात करें तो कंपाइल्ड और इंटरप्रेटेड इसकी प्रकृति है।
फिर आपकी COBOL, common business oriented language, ये आई 1959 में। इसके डेवलपर थे ग्रेस हूपर ने विकसित किया था। इसका प्रयोग होता है बिजनेस पर्पज के लिए। इसकी प्रकृति है कंपाइल्ड। फिर आपकी basic beginner all purpose symbolic instruction code 1964 में आई। इसके जो आविष्कारक थे या डेवलपर जॉन सी केमनी और ई कोर्टज ने Dartmouth college new Hampshire में विकसित किया था इसे। इसका प्रयोग शिक्षण कार्य के लिए किया जाता है। इसकी प्रकृति है इंटरप्रेटेड। फिर आपकी पास्कल 1970 में आई। इसके जो डेवलपर थे निकलॉस विर्थ ने विकसित की थी। इसका प्रयोग शिक्षण कार्य के लिए होता है। ये आपकी कंपाइल्ड प्रकृति की है। सी 1962 में डेनिस रिची ने बेल प्रयोगशाला में विकसित की थी सी लैंग्वेज, ठीक है। इसका प्रयोग सिस्टम प्रोग्रामिंग के लिए होता है। ये आपकी कंपाइल्ड प्रकृति की है। C++ 1983 में आई। बाजार ने स्टप ने बेल प्रयोगशाला में विकसित किया था इसे। इसका उपयोग सिस्टम ऑब्जेक्टिव प्रोग्राम के लिए होता है। इसकी प्रकृति की बात करें तो कंपाइल्ड प्रकृति की है। फिर आपकी जावा 1995 में आई। इसके आविष्कारक या डेवलपर थे आपके जेम्स गोसलिंग ने सन माइक्रो सिस्टम में विकसित किया था। इसका प्रयोग इंटरनेट आधारित प्रोग्राम के क्षेत्र में होता है। इसकी प्रकृति की बात करें तो कंपाइल्ड और इंटरप्रेटेड इसकी प्रकृति है। अब बात करते हैं हम लोग भाषा अनुवादक, लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स। ये ऐसे प्रोग्राम हैं जो विभिन्न प्रोग्रामिंग भाषाओं में लिखे गए प्रोग्राम का अनुवाद कंप्यूटर की मशीनी भाषा में करते हैं। यह अनुवाद कराना इसलिए आवश्यक होता है क्योंकि कंप्यूटर केवल अपनी मशीनी भाषा में लिखे हुए प्रोग्राम का ही पालन कर सकता है। भाषा अनुवादकों को मुख्यतः तीन श्रेणियों में बांटा जाता है। पहला है आपका असेंबलर। यह एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो असेंबली भाषा में लिखे गए किसी प्रोग्राम को पढ़ता और उसका अनुवाद मशीनी भाषा में कर देता है। असेंबली भाषा के प्रोग्राम को सोर्स प्रोग्राम कहा जाता है। इसका मशीनी भाषा में अनुवाद करने के बाद जो प्रोग्राम प्राप्त होता है उसे ऑब्जेक्टिव प्रोग्राम कहते हैं।
फिर आपका कंपाइलर, यह एक ऐसा प्रोग्राम है जो किसी प्रोग्रामर द्वारा उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए सोर्स प्रोग्राम का अनुवाद मशीनी भाषा में करते हैं। कंपाइलर सोर्स प्रोग्राम के प्रत्येक कथन या निर्देशों का अनुवाद करके उसे मशीनी भाषा के निर्देशों में बदल देता है। प्रत्येक उच्च स्तरीय भाषा के लिए एक अलग कंपाइलर की आवश्यकता होती है। फिर आपका इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर किसी प्रोग्रामर द्वारा उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए सोर्स प्रोग्राम का अनुवाद मशीनी भाषा में करता है, परंतु यह एक बार में सोर्स प्रोग्राम के केवल एक कथन को मशीनी भाषा में अनुवाद करता है और उसका पालन कराता है। इसका पालन हो जाने के बाद ही वह सोर्स प्रोग्राम के अलग कथन का मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। मूलतः कंपाइलर और इंटरप्रेटर का कार्य समान होता है। अंतर इनमें केवल इतना है कि कंपाइलर जहां ऑब्जेक्टिव प्रोग्राम बनाता है, वहीं इंटरप्रेटर कुछ नहीं बनाता है। इसलिए इंटरप्रेटर का उपयोग करते समय हर बार सोर्स प्रोग्राम की आवश्यकता पड़ती है हमें। ठीक है, इस तरह भाषा अनुवाद अपन इस तरह लिखते हैं, इस तरह बदल जाता है। ठीक है, कुछ आपके पॉइंट दिए गए हों। विजुअल बेसिक एक इंटरप्रिटेड भाषा है। फर्मवेयर ये हार्डवेयर और software का संयोजन होता है। उदाहरण के लिए रोम, प्रोम, ई प्रोम। फ्रीवेयर ये अधिकांशतः कॉपीराइटेड software होते हैं। ये software इनके बनाने वाले वालों के द्वारा बिना किसी शुल्क के उपलब्ध कराए जाते हैं। उदाहरण के लिए इंस्टेंट मैसेजिंग, गूगल टूलबार आदि। स्यूडो कोड यह एक प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है, किंतु किसी प्रोग्राम को समझने का अनौपचारिक तरीका है। दूसरे शब्दों में स्यूडो कोड किसी प्रोग्राम की रूपरेखा है जो इस तरह की लिखी जाती है कि ज़रूरत पड़ने पर इसे प्रोग्राम में तब्दील किया जा सके। कंट्रोल स्ट्रक्चर्स ये एक कथन है या एक से अधिक कथनों का एक समूह है जो प्रोग्राम में निर्देशों के क्रियान्वयन का क्रम से पालन कराता है। लूपिंग, लूपिंग एक प्रकार का कंट्रोल स्ट्रक्चर है जो किसी प्रोग्राम में किसी विशेष स्थिति को बार बार दोहराता है। विशिष्ट प्रतिबंधों के आधार पर software के प्रयोग का कानूनी अधिकार software लाइसेंस के नाम के माध्यम से दिया जाता है। तो ये था आपका छठवां चैप्टर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर। सातवें चैप्टर में हम लोग बात करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। Operating system.